Hello friends, Novel Study Center में आपका स्वागत है। आज हम क्लास सिक्स के NCERT History के अध्याय दो करने वाले हैं और फर्स्ट अध्याय कर चुके हैं। आप जाकर Channel पर देख सकते हैं फर्स्ट अध्याय का वीडियो, और फर्स्ट अध्याय का वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। अगर आप मेरे Channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। अगर आप क्योंकि अगर आप CTET exam की तैयारी करते हैं या किसी भी स्टेट एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा इस Channel पे। और ख़ासकर हम CTET और स्टेट एग्ज़ाम को देखते हुए ये सारे वीडियो हम बना रहे हैं। और ख़ासकर जो सब्जेक्ट है मेरा, जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट क्लास है सिक्स टू एट के लिए, और Samajik Adhyayan, Shikshan Shastra और ईवीएस, ये तीनों सब्जेक्ट पर हम डिस्कशन अच्छे से करेंगे। और ख़ासकर सिक्स टू एट में Samajik Adhyayan से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जिसमें पॉलिटिकल ज्योग्राफी और History, ये तीनों सब्जेक्ट से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया। और चलिए आज हम शुरुआत करते हैं जो अध्याय दो है, आखेट-खाध संग्रह से भोजन उत्पाद तक। इसमें दिया गया है तुषार की रेल यात्रा। ये आप शॉर्ट में आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंस है हम उसी पर चर्चा करेंगे। चलिए हम देखते हैं आरंभिक मानव आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे। इसमें थोड़ा हम देख लेते हैं, इस पे थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस महाद्वीप में कब से रह रहे थे, बीस लाख साल पहले से यहाँ पे रह रहे थे। वो कब से रहे थे? बीस लाख साल पहले से। आज हम उन्हें आखेटक और खाद्य संग्रह के नाम से जानते हैं। ठीक है, वो भोजन इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, आमतौर पर खाने के लिए वो क्या करते थे, जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे, चिड़ियाँ पकड़ते थे, फल फूल फल फूल दाने, पौधे, पत्तियाँ और एक अंडा इकट्ठा किया करते थे। उनसे क्या होता था कि इनका जीवन धीरे धीरे चलता रहता था। ठीक है, तो आखिर इधर उधर क्यों घूमते थे? वो शिकारी के कारण वो शिकार करते थे, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता था, आखेटक, खाद्य संग्रह किया कहा जाता था। और उनको इसी के नाम पर भोजन इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें यह नाम दिया गया है। ठीक है, वो आमतौर पर खाने के लिए क्या क्या चीज़ का उपयोग करते थे? जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे, चिड़ियाँ पकड़ते थे, फल फूल, दाने और पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। ठीक है, ये समझ गए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसमें दो तीन कारण दिया गया है आखिर इधर उधर क्यों घूमते थे। पहला कारण क्या था? यहाँ पर पहला कारण यह था कि अगर वे एक जगह ही ज़्यादा दिनों तक रहते तो क्या होता कि आसपास का जो फल था, पौधा था और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते हैं, तो इसलिए उन्हें एक जगह से दूसरे जगह भोजन की तलाश में जाना पड़ता था। ठीक है, और दूसरा कारण क्या था कि जानवर अपने शिकार के लिए क्या करते थे, जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरन और मवेशी अपना चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाया करते थे। तो क्या होता था कि मनुष्य इन जानवरों की शिकार करने के लिए इनके पीछे पीछे जाया करते थे, तो जिसके कारण उनको एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता था। ठीक है, तीसरा कारण हम देखते हैं। तीसरा कारण क्या था? तीसरा कारण था कि पेड़ पौधे में फल फूल, जो पेड़ पौधा में फल फूल होता है वो अलग मौसम में अलग अलग जगह लगता है। तो इनके तलाश में क्या करता था, क्या करते थे वो एक जगह से दूसरे जगह उनको जाना पड़ता था। उपयुक्त मौसम के अनुसार इलाकों में क्या करते थे, घूमते रहते थे। ठीक है, चौथा कारण था कि पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पौधे का जीवन संभव नहीं है। इसलिए कभी क्या होता था कि पानी झीलों, झरनों और नदियों में मिलता था। यद्यपि कई नदियां और झील झरने क्या होता था, सूख जाता था और सूखने के कारण कुछ झील और नदियों में पानी बारिश के समय में ही मिलता था। तो सूखने के कारण उन्हें क्या करना पड़ता था, एक जगह से दूसरे जगह पानी की तलाश में भी जाना पड़ता था। ठीक है, ये चार कारण हो गया और इसे आप ध्यान रखें तो काफ़ी आपको हेल्प मिलेगा। आरंभिक मानव के बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है, ठीक है, चलिए इस पे शॉर्ट में डिस्कशन कर लेते हैं। तो पुरातात्विक विदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनका निर्माण क्या करते थे, निर्माण और उपयोग आखेटक और खाद्य संग्रह किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए क्या किए, पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए। इनमें से कुछ क्या हुआ कि पत्थर के औजार आज भी बचे हुए हैं। ठीक है, इन्हीं से हमें पता चलता है। इनमें से कुछ औजारों का उपयोग क्या किस लिए करते थे, इनमें से कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने के लिए, हड्डियां मांस काटने के लिए, पैरों की छाल काटने के लिए और जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था। ठीक है, कुछ के साथ हड्डियां और लकड़ियों के मुट्ठे लगे लगाकर भाले या बाण जैसे हथियार बनाते बनाए जाते थे। कुछ औजारों से लकड़ियां काटी जाती थी और लकड़ियों का उपयोग किस लिए किया जाता था, ईंधन के रूप में किया जाता था, झोपड़ियां और औजार बनाने के लिए भी किया जाता था। ठीक है, आप ये देख सकते हैं। तो चलिए हम आगे देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें दिया गया है कुछ, ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे बाएं में आप देख सकते हैं, यहाँ पे बायां में इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए खोदने के लिए किया गया इस्तेमाल। ठीक है, तो यहाँ पे बायां में देख सकते हैं, यहाँ पे बाएं साइड में साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पर इंसानों के खाने योग्य जो जड़ होता है पेड़ पौधे का, उसको खोदने के लिए ये औजार, पत्थर का औजार इस्तेमाल करते थे। ठीक है, और यहाँ पर दाहिने साइड में आप देख सकते हैं कि जानवरों जानवरों की खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए किया जाता था। ठीक है, ये आप दो चीज़ देख सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है लाल त्रिकोण वाले पुरास्थल जहाँ पर आखेटक खाद्य संग्रह होने का प्रमाण मिला। इसके अलावा कई स्थानों पर आखेटक खाद्य संग्रह रहते थे। मानचित्र में सिर्फ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किया गया है। और क्या होता है, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई पुरास्थल नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। तो नदियों और झीलों के किनारे पुरास्थल क्यों पाए गए? क्योंकि जो हमारा पुराना सभ्यता था, जो उस समय के लोग रहते थे, वो नदियों और झीलों के बगल में ही रहते थे, क्योंकि पानी किसी भी प्राणी के लिए या पेड़ पौधा के लिए सबसे महत्वपूर्ण है और सबसे ज़रूरी होता है। तो इसलिए वो अपना जो भी जहाँ पे भी बसते थे या जहाँ पे भी रहते थे, तो वो नदियों और झील झरनों के जहाँ पे पानी का अच्छा स्रोत है वहीं पे वो रहते थे, ठीक है। तो आप इस मैप में देख सकते हैं, लाल त्रिकोण वाला ये मैप दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें सारे संकेत दिया गया है, पूरा पाषाणी का पूरा स्थल, ये सारे चीज़ इसमें दिया गया है। यहाँ पे आप मैप में ये देख सकते हैं कौन सी जगह कौन कौन चीज़ कहाँ पे है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा। तो चलिए आगे हम देखते हैं बिना देरी किए हुए। यहाँ पे कुछ शैल्य चित्र दिया गया है। इस शैल चित्र में हम देखते हैं क्या दिया गया है। तो इस, इस पूरा स्थल में गुफाएं और कंदराएं मिली है, ठीक है। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इम्पोर्टेंस है कुछ, इसलिए रहते थे। उनसे क्या होता है, गुफाओं में क्यों रहते थे, उनको बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलता था। ये गुफाएं नर्मदा नदी घाटी, यहाँ पे देख सकते हैं कि नर्मदा नदी घाटी के पास में मिला है, ठीक है। ये गुफा कहाँ पे मिला है, नर्मदा नदी, नदी घाटी के पास में मिला है, ठीक है। गुफा में किस लिए रहते थे, उनको बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलता था, ठीक है, इसलिए वो लोग रहते थे। यहाँ पे ये शैल्य चित्र देख सकते हैं, ये आप शैल्य चित्र देख सकते हैं। एक यहाँ पे व्यक्ति ये हैं और एक जानवर का शिकार करते हुए दिखाया गया है। तो जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछ दीवारों पर चित्र मिले, ठीक है। इनमें कुछ सुंदर उदाहरण, ये कहाँ का चित्र है, मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से मिले चित्र हैं। इनमें जंगली जानवरों की, जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है, ठीक है। तो आप इसे देख सकते हैं। तो उस समय लोग जब जहाँ पे रहते थे कुछ चित्र भी बनाते थे, ठीक है। आगे हम देखते हैं, ये गुफा है, ये आप देख सकते हैं यहीं पे मिला है। भीमबेटका गुफा कहाँ है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। आगे हम चलते हैं, देखते हैं। तो चलिए पूरा स्थल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और कई जगह कई एग्ज़ाम में भी ये पूछा जाता है बार-बार, और ये पढ़ना काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो पूरा स्थल किसे कहते हैं? पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ पे औजार, पुरास्थल किसे कहते हैं? उस स्थान को कहते हैं जहाँ पे औजार, बर्तन और, और इमारत जैसी वस्तुओं का अवशेष मिलते हैं, ठीक है। ऐसी वस्तुओं का, ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने कामों के लिए किया, किया था और बाद में वो क्या हुआ कि वहीं छोड़ दिए, ठीक है। कई बार ये ज़मीन के ऊपर पाया गया, अंदर भी पाया गया और कभी-कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते। आग की खोज, ये थोड़ा महत्वपूर्ण है, इसमें हम देख लेते हैं। एक कुर्नूल गुफा दिया है मानचित्र दो में, कुर्नूल गुफा। तो आप कमेंट करके हमें बताइए कुर्नूल गुफा किस राज्य में है, ठीक है। यहाँ पे दिया गया कुर्नूल गुफा में, यहाँ पे राख का अवशेष मिला है। इसका मतलब है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया जाता होगा, जैसे प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए और खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए, ठीक है। तो जो कुर्नूल गुफा है यहाँ राख का अवशेष मिला है, तो इसका मतलब क्या हुई कि लोग जो थे आग जलाना सीख गए थे। आग का कई तरह के इस्तेमाल हो सा-, हो सकता है, प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए और खतरनाक जानवरों के दूर भगाने के लिए, ठीक है। आगे हम देखते हैं, इसमें क्योंकि टॉपिक लंबा है थोड़ा जल्दी जल्दी करना। अब नाम और तिथियों के बारे में थोड़ा डिटेल्स में हम चर्चा करेंगे, ये नाम और तिथियों के बारे में। तो चलिए हम देखते हैं। हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं, पुरातात्विक विदों ने, पुरातात्विक विदों ने उन्हें बड़े-बड़े नाम रखे, ठीक है। आरंभिक काल के वे पूरा पाषाण काल कहते हैं, ठीक है। आरंभिक काल को वो क्या कहते हैं? पूरा पाषाण काल। यह दो शब्दों से बना है, यानी पूरा मतलब प्राचीन, ठीक है, और पाषाण मतलब पत्थर से, ठीक है। यह नाम पूरा स्थलों से प्राप्त पत्थरों के औजार को महत्व को बताता है। पूरा पाषाण मतलब पूरा मतलब प्राचीन और पाषाण मतलब पत्थर, मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि पूरा पाषाण में अधिकतर पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता था, किया जाता था, ठीक है। तो इसी के महत्व को ये दर्शाता है। पूरा पाषाण काल का जो समय है वो 20 लाख साल पहले से लेकर 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस काल को तीन भागों में विभाजित किया गया, आरंभिक, मध्य और उत्तर पूरा पाषाण युग। मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी। आगे हम देखते हैं जिस काल में पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे क्या कहा जाता है? मेसोलिथ काल कहा गया है, ठीक है। मेसोलिथ यानी कि मध्य पाषाण युग कहा गया है, ठीक है। इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से 10,000 साल पहले तक माना गया है, ठीक है। इस काल के जो पाषाण औजार थे आमतौर पर क्या होते थे? बहुत ही छोटे होते थे, ठीक है। जो जिस काल में पर्यावरणीय बदलाव मिला है उसका काल है 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक। और इस काल के पाषाण औजार क्या होते थे? बहुत ही छोटे होते थे, इसलिए इसे क्या कहा जाता था? माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण कहा जाता था, ठीक है।
इन औजारों में हड्डियों, ठीक है, हड्डियों और लकड़ी के मुट्ठे लगे हाशिए आरी औजार मिलते हैं, ठीक है। साथ ही साथ पूरा पाषाण युग वाले औजार भी मिले हैं इसी दौरान में, इस दौरान में यानी कि मध्य पाषाण जो लघु पाषाण काल था या माइक्रोलिथ जिसे हम कहते हैं, उसमें पूरा पाषाण युग के कुछ औजार भी मिले, ठीक है। तो आगे हम चलते हैं, देखते हैं आगे क्या दिया गया है। अगले युग की शुरुआत लगभग लगभग दस हजार साल पहले से होती थी, होती है, ठीक है। अगले युग की शुरुआत दस हजार साल पहले से होती है। इसे क्या कहा गया है? नवपाषाण युग कहा गया है। बदलती जलवायु, ठीक है, इसके, इसके बारे में थोड़ा हम डिटेल्स में चर्चा कर लेते हैं बदलती जलवायु के बारे में, ठीक है। बदलती जलवायु यानी कि बारह हजार साल पहले क्या हुआ कि पर्यावरणीय बदलाव होने लगा। बारह हजार साल पहले दुनिया में, दुनिया में जलवायु, दुनिया के जलवायु में बड़े बदलाव आए। क्या हुआ कि गर्मी बढ़ने लगा। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि कई क्षेत्र में घास वाले मैदान बनने लगे और इससे क्या फ़ायदा हुआ कि जो घास खाकर जानवर जीवित रह सकते थे उनमें से था हिरन, बारहसिंघा, भेड़, बकरी, गाय जैसे उन जानवरों की संख्या क्या हुआ कि धीरे-धीरे बढ़ने लगा और वो घास खाकर जिंदा रह सकते हैं, ठीक है। ये सबसे बड़ा बदलाव हुआ कि बारह हज़ार साल पहले जब धीरे-धीरे गर्मी बढ़ने लगा तो उससे कई जगह घास के मैदान भी बने और घास के मैदान बनने से ये फ़ायदा हुआ कि जो घास खाकर जानवर जीवित रह सकते थे उनकी जनसंख्या धीरे-धीरे बढ़ने लगी, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे वे इनके पीछे आए और इनके खाने पीने आदतों और प्रजनन के बारे में जानकारी हासिल करने लगे, ठीक है। क्या हुआ कि जो इनका शिकार करते थे इनके पीछे पीछे आए और इनके प्रजनन और खाने पीने की आदतों के बारे में जानकारी हासिल करने लगे और इन जानवरों के पकड़कर पालतू बनाने के बाद सोचने लगे, ठीक है। साथ ही कुछ इस काल में, जो ये काल है, इस काल में मछली भोजन का मुख्य स्रोत बन गया, ठीक है। इस काल में क्या हुआ कि मछली भोजन का मुख्य स्रोत बन गया, ठीक है। आगे हम देखते हैं खेती और पशुपालन की शुरुआत कैसे हुई, तो शॉर्ट में इसमें देख लेते हैं। उपमहाद्वीप के विभिन्न इलाकों में गेहूं, जौ और धान जैसी अनाज क्या हुआ कि प्राकृतिक रूप से उगने लगे। तो शायद महिलाओं और पुरुष बच्चों ने इन अनाजों को भोजन के लिए बटोरना शुरू कर दिया होगा। साथ ही वो क्या हुआ कि सीखने लगे होंगे कि वह अनाज कहाँ से उगते हैं, ठीक है, अनाज कहाँ से उगते हैं, ठीक है। ये भी सीखने लगे होंगे कि अनाज कहाँ से उगते हैं और कब पककर तैयार होता है। ऐसे करते करते लोगों ने अनाजों को खुद पैदा करना सीख गया। इस प्रकार धीरे धीरे क्या हुआ कि कृषक बन गए। क्या हो गई, सबसे पहले उपमहाद्वीप में प्राकृतिक रूप से गेहूं, जौ, धान उगने लगे। तो इसके बारे में महिलाओं पुरुष ने जाना और उसके बारे में सारी चीज़ जानकारी पता की और उसके बारे में और खुद अनाज पैदा करने लगे, ठीक है। और ऐसे ही धीरे धीरे वो कृषक बन गए, ठीक है। आगे हम देखते हैं इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास, अपने घरों के आसपास जानवरों को आकर्षित कर उन्हें क्या हुआ कि पालतू भी बनाना बनाया होगा। इसी तरह क्या हुआ कि लोग अपने घर के आसपास जानवरों की जानवरों के आने के लिए आकर्षित किया होगा और जिस कारण जो जानवर था वो पालतू बनाया गया होगा। सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया गया था वो कौन थे? कुत्ता के, कुत्ते के जंगली पूर्वज थे, ठीक है। जो सबसे पहले जो जानवर को पालतू बनाया गया, गया था वो कुत्ते के जंगली कुत्ते के पूर्वज थे, ठीक है। धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जानवरों को अपने घर के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसा जानवर झुंड में रहते थे। ऐसे जो जानवर थे वो कहाँ रहते थे? झुंड में, और ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग अन्य अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा करते। ये जो जानवर थे लोग क्या करते थे, अन्य जो जंगली जानवर था, जो हिंसक जंगली जानवर था, उनसे इन्हें सुरक्षा करते थे। धीरे धीरे इसी तरह लोग पशुपालक भी बन गए, ठीक है। तो किस तरह कृषि लोग कृषक बने और पशुपालक बन गए ये आप समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर आप कमेंट करें और शेयर कीजिएगा, और कैसा वीडियो और किस तरह का वीडियो आप तक पहुंचना चाहिए आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ। तो चलिए आगे हम देखते हैं या बसने की प्रक्रिया, जैसे कि लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को ही बसने के प्रक्रिया का नाम दिया गया है, ठीक है। ये पौधे अक्सर जंगली जानवरों, जंगली पौधों और जंगली जानवरों से भिन्न होते थे, ठीक है। जो पौधा होता था, जो लोग पौधा उगाते थे वो जंगली पौधे से भिन्न होते थे, और जो लोग जंगली जानवर पालते थे, लोग थे जो जानवर को पालतू बनाया था वो जंगली जानवर से काफ़ी भिन्न हुआ करता था। तो इसलिए इसी जगह इसकी यह जगह है बसने की प्रक्रिया के दिशा में अपनाए गए पौधे और जानवरों का लोग चयन करते थे, ठीक है। आमतौर पर यानी कि आमतौर पर क्या होता था कि लोग उन्हीं पौधों और जानवरों का चयन करते थे जिनके बीमार होने की संभावना नहीं हो, ठीक है। जिन पौधे जो ऐसे पौधे का चयन करते थे जिनके बीमार होने की संभावना कम हो और जानवर का भी, ठीक है। लोग उन्हीं पौधों को चुनते थे जिससे बड़े बड़े दाने अनाज पैदा हो और साथ ही उनकी डट्ठले अनाज के पकने पके दानों के भार को संभाल सके, ठीक है। तो ऐसे पौधे चुनते थे जिनका डट्ठल मजबूत हो और जो दाना पक गया हो, पक जाता था तो वो जो डट्ठल हो उसको संभाल सके। ऐसे पौधे के बीजों को वो क्या करते थे, संभाल कर रखते थे ताकि फिर उगाने के लिए उनके गुण सुरक्षित रह सके, ठीक है। तो ये पौधे जो होते थे उनको खाने के लिए भी इस्तेमाल करते थे और उगाने के लिए भी कुछ इन्हें सुरक्षित रखते थे, ठीक है। आगे हम देखते हैं उन्हीं जानवरों उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन करने के लिए प्रजनन करने के लिए चुना जाता था जो आमतौर पर अहिंसक होते थे। इसलिए हम देखते हैं कि पाले गए जानवर और कृषि के लिए अपनाए गए पौधे जंगली जानवर और पौधों से क्या हुआ, धीरे धीरे भिन्न होते गए, ठीक है। जो लोग अभी भी देखेंगे आप, जितने भी लोग जानवर को पालतू बनाते हैं, जिन जो जानवर को पालते हैं और जो जंगली जानवर है उसमें काफ़ी डिफरेंस। अब मान चलिए कि मिसाल के तौर पर जंगली जानवरों की तुलना में जो पालतू जानवर होता था उसके दांत और सींग भी छोटे होते थे, ठीक है। बसने की प्रक्रिया क्या है हुआ कि पूरे दुनिया में धीरे धीरे चलती रही और करीब बारह हजार साल पहले इसकी शुरुआत। चलिए हम इस पे चर्चा कर लेते हैं थोड़ा। जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार, आखिर खाद्य भंडार जानवर को क्यों कहा गया है, चलते फिरते खाद्य भंडार क्यों कहा गया है? क्या होता था कि जानवर बच्चे देते थे, ठीक है, और जिससे उनकी जनसंख्या बढ़ सकती है। अगर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या भी बढ़ेगी और साथ ही उनसे क्या होगा, दूध भी प्राप्त होगा, ठीक है, दूध प्राप्त होगा, भोजन का एक अच्छा भी स्रोत है। यही नहीं, जानवरों से हमें मांस भी मिलता है। दूसरे शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडारण का एक प्रमुख तरीका था, ठीक है। इससे क्या होता है, मांस भी मिलता था, दूध भी मिलता था और बहुत सारे इनसे लाभ हमें मिलते थे, ठीक है। इसलिए इसे जानवर को क्या कहा गया है, चलते फिरते खाद्य भंडार कहा गया, ठीक है। आगे हम देखते हैं, इस पे थोड़ा हम चर्चा कर लेते हैं अस्थाई जीवन की ओर, ठीक है। पुरातात्विक विदों को, यानी कि लोग अस्थाई जीवन की ओर कैसे बढ़े हैं, ठीक है, इसके बारे में चर्चा करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पुरातात्विक विदों को कुछ पुरा स्थलों और झोपड़ियों और घरों के निशान मिले हैं, जैसे कि बुर्ज होम, वर्तमान में कश्मीर में है बुर्ज होम, के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे। कहाँ पे ये घर बनाते थे? जो कश्मीर में बुर्ज होम, यहाँ के लोग गड्ढे में घर बनाते थे, ठीक है, जिसे क्या कहा जाता था, गर्तवास कहा जाता था। इसमें उतरने के लिए क्या होती थी, सीढ़ियाँ होती थी। जो गर्तवास है, जो गर्तवास होता था उसमें उतरने के लिए उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी। इससे उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलता था, ठीक है। पुरातात्विक विदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की आग जलाने की जगहें मिली है। ऐसा प्रतीत होता है कि लोग मौसम के अनुसार घर के अंदर या बाहर क्या करते थे, खाना पकाते होंगे, ठीक है। पुरातात्विक विदों को घर के अंदर और बाहर आग जलाने का जगह भी मिला है, जिससे प्रतीत होता है कि लोग मौसम के अनुसार अंदर या घर के अंदर या बाहर खाना पकाते होंगे। इसी तरह लोग अस्थायी जीवन की ओर धीरे-धीरे बढ़े। तो चलिए हम आगे देख मैप देख से ये आप कुछ नवपाषाण युग के कुछ उपकरण आप देख सकते हैं। ये कुछ उपकरण हैं आप देख सकते हैं जो नवपाषाण युग का है, ठीक है। आगे हम देखते हैं, इस पे थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। एक पात्र यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, ये देख सकते हैं। नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले। जो नवपाषाण युग का पुरास्थल था वहाँ से कई क्या मिला है, कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले। कभी-कभी इन पर क्या होता था कि अलंकरण भी किया जाता था। बर्तनों का उपयोग चीज़ों को रखने के लिए क्या होता था, चीज़ों के रखने के लिए किया जाता था। और धीरे-धीरे लोग बर्तनों का प्रयोग करना, प्रयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे। चावल, गेहूं, दलहन जैसी अन्य अनाज अब आहार का क्या हुआ कि मुख्य हिस्सा बन गया है। इसके साथ साथ लोग अब क्या किए कि कपड़े भी बुनने लगे थे और इसके लिए उनको क्या ज़रूरत होती थी, कपास जैसे पौधे भी धीरे-धीरे उगाए जा सकते थे। तो कपड़े बुनने के लिए इन्हें कपास के पौधे की ज़रूरत ज़रूरत होती थी और कपास के पौधे उगाए जा सकते थे उस समय। यहाँ पे देखेंगे मेहरगढ़, मेहरगढ़ को ढूंढने के लिए कहा गया है। यहाँ पे आप मानचित्र और पृष्ठ संख्या तेरह में आप देख सकते हैं मेहरगढ़, अगर बुक है तो या पीडीएफ आप देख सकते हैं उसमें। ईरान जाने वाली सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन जो दर्रा है उसी के पास एक हरा भरा समतल स्थल है, शायद इसे ही संभवतः मेहरगढ़ वही स्थान है, ठीक है, जहाँ के स्त्री पुरुषों ने इलाके में सबसे पहले क्या क्या चीज़ उगाना शुरुआत किया, गेहूं, गेहूं, जौ उगाना और भेड़ बकरी को पालना सीखा हो, ठीक है। यहाँ के विभिन्न प्रकार, यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली है। यानी कि हमें कैसे पता चला, यहाँ, यहाँ पर जो है विभिन्न प्रकार की जानवर की हड्डियाँ मिली है। इनमें से किसकी हड्डियाँ थी, हिरन था, सुअर था, जंगली जानवरों और भेड़ बकरी की हड्डियाँ मिली है। तो इसी से हमें पता चलता है, ठीक है। आगे देखते हैं मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ में क्या मिला है, मेहरगढ़ में चौकोर आयताकार घर के अवशेष भी मिले हैं। मेहरगढ़ में क्या मिला है कि चौकोर आयताकार घर के अवशेष, अवशेष भी मिले हैं। प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे हैं और जिसमें से संभवतः क्या होता था कि भंडारण के काम आते होंगे, ठीक है। ये आप घर देख सकते हैं, चार या उससे ज़्यादा कमरे भी मिले हैं और संभवतः ये भंडारण के लिए काम में आते होंगे। अब जीवन मृत्यु के बारे में क्या सत्य था, सत्य था मेहरगढ़ में, उसके बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं। ये जीवन मृत्यु के बारे में काफ़ी काफ़ी अजीब इसमें दिया गया है, तो चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतक के सगे संबंधी उनके प्रति सम्मान जताते थे, ठीक है। जो सगे संबंधी, जो उनके पड़ोसी या घर में जो भी ऐसे सदस्य थे उनके बड़े भाई, चाचा या जो भी लोग उनके संबंधित हैं, वो मृत्यु के बाद उनके प्रति बहुत ही सम्मान जताते थे। लोगों की आस्था थी, यानी कि उन लोगों की विश्वास था कि मृत्यु के बाद भी जीवन है। आस्था मतलब यानी विश्वास, जैसे हम कई सारे ऐसे पद्धतियों पर विश्वास करते हैं, आज भी कई ऐसे पद्धतियों पर विश्वास करते हैं। तो मृत्यु के बाद कई धर्मों में भी माना जाता है कि अभी भी माना जाता है कि मृत्यु के बाद भी एक अलग जीवन है। और इसी तरह मेहरगढ़ में भी कहा गया मृत्यु के बाद भी जीवन है। इसलिए कब्रों में क्या होता था कि मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखे जाते थे और मेहरगढ़ में ऐसा होता था। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे ही एक कब्र मिला है। इस कब्र में मृतक के साथ बकरी को भी दफनाया गया है। ठीक है, एक बकरी को दफनाया गया है। तो यहाँ संभवतः इसे परलोक में मृतक को खाने के लिए रखा गया होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं चित्र में काफ़ी इम्पोर्टेंस है। ये व्यक्ति हैं जो मृतक हैं, ठीक है, इनको खाने के लिए ये देख सकते हैं आप जानवर हैं और इनके खाने के लिए एक बकरी को भी दफनाया गया। ऐसा प्रतीत होता है कि इनको परलोक में इन्हें खाने के लिए, बकरी को खाने के लिए दफना दिया गया। ठीक है, ये काफ़ी अजीब उस समय की सभ्यता थी। चलिए आगे हम देख, फ्रांस की एक गुफा है जो पुरास्थल की खोज, ये पुरास्थल की खोज लगभग सौ साल पहले चार स्कूली छात्रों ने किया है। ठीक है, फ्रांस में एक गुफा है, इसकी खोज सौ साल पहले चार स्कूली छात्रों ने किया। इस तरह के चित्र लगभग दस हज़ार साल पहले से लेकर दस हज़ार साल पहले के बीच बनाए गए। इनमें से कई जानवरों के चित्र हैं। इनमें जंगली घोड़े, गाय, भैंस, गेंडा, रेंडियर, बारहसिंघा, सुअरों के गहरे चमकीले रंगों से चित्रित किया गया है। ठीक है, यहाँ पे कैसे कई ऐसे जानवर मिले हैं जैसे भैंस, गेंडा, रेंडियर, बारहसिंघा, जो कि सुअर सुअरों के गहरे चमकीले रंगों से चित्रित किया गया। ये कब मिला है? बीस हज़ार साल पहले से लेकर दस हज़ार साल पहले के बीच बनाए गए ये चित्र हैं और सौ साल पहले इसका खोज हुआ है चार स्कूली छात्रों के द्वारा। ठीक है, फ्रांस में। आगे हम देखते हैं, इन इन रंगों में लो एस और चारकोल जैसे खनिज पदार्थों से बनाया जाता था। इन रंगों को किससे बनाया जाता था? लो एस्क और चारकोल जैसे खनिज पदार्थों से बनाया जाता था। यह संभवतः इन चित्रों को उत्सवों के अवसर पर बनाया जाता होगा या फिर उन शिकार या इन्हें शिकारियों के द्वारा शिकार पर निकलने से पहले अनुष्ठानों के लिए बनाया गया होगा।
ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि ये शायद इनको किसी उत्सव के लिए बनाया जाता होगा या शिकारी, जो शिकारी होते थे, जो जानवरों के शिकार करते थे, वो जब शिकार करने के निकलते थे तो उससे पहले अनुष्ठानों के लिए बनाया गया होगा। ठीक है, आगे देखते हैं, यहाँ पे कुछ नवपाषाणिक पुरास्थल है, तुर्की के बारे में दिया गया है, तो इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं क्या दिया गया, थोड़ा शॉर्ट में डिस्कशन कर लेते हैं। एक नवपाषाणिक पुरास्थल है, नवपाषाण युग यहाँ तुर्की देख सकते हैं, तुर्की को ढूंढने के लिए कहा गया है। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरास्थलों में से एक चताल युग तुर्की में है। यहाँ दूर दराज स्थानों से कई चीज़ें लाई जाती थी और उनका उपयोग किया जाता था। ठीक है, दूर दराज से यानी कि कई कई जगह से, दूसरे देश से कई चीज़ें लाई जाती थी और उसका उपयोग किया जाता था। कहाँ पे? तुर्की के युग में। ठीक है, जैसे सीरिया से क्या लाया जाता था? चकमक पत्थर लाया जाता था। ठीक है, लाल सागर से कौड़ियाँ लाई जाती थी। ठीक है, भूमध्य सागर से सीपियाँ लाई जाती थी। ध्यान रखिए इस समय क्या हुआ कि पहिए वाले वाहन का विकास नहीं हुआ। ठीक है, आप समझ सकते हैं कि जिस समय पहिए वाले वाहन का विकास नहीं हुआ था तो ये कैसे लोग यहाँ से ये सारे सामान लाते होंगे। तो लोग क्या होता था कि खुद या जानवर के पीठ पर लाद कर ले जाया। और ये टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट कर हमें ज़रूर बताइएगा। और इसमें जो भी आगे कराना होगा हम करवा देंगे। आप ये पूरा चैप्टर पढ़ के और वीडियो आप देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप सुनने की कोशिश करें और उसमें एक शॉर्ट नोट्स बनाएं जिससे आपको आगे एग्ज़ाम में फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, तो चलिए यहीं पर ये वीडियो समाप्त करते हैं। और वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं। ये एक छोटा सा मैप है, आप देख लीजिएगा इसमें कौन सा स्थल कहाँ पे है, जैसे नवपाषाणिक, पुरापाषाणिक और महापाषाणिक पुरा स्थल है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you so much.